हेलो एबरिवन कैसे हैं आप सभी लोग आज इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ बाटी चोखा जिसको हम लिठी चोखा भी बोलते हैं और ये पुरवांचल की बहुती फेमस डेश है वहाँ पर सभी लोग बहुत बनाते हैं बिहार में ये बहुत ज़्यादा खाई जात मैं ऐसेसी बिल्टी चोखा जोगते हैं तो आज मैं लिठी चोखा जोगान इसको गैस गरम कर लिए है अगर आपके पास हृँचने सिस्टम और शीडिदेशा बोलता सकते हं या फिर आप जो हैं जो हैं कुईले में बूण सकते हैं इसको पिशु और भी अच्छ मैने गैस पही भूण जा Okay एसे भी सक्ष काफी अच्छ आता है बस इसके बाद मैं श्रूराय को मैं जो असको मैं वैश करने के बाद मुझे आलू की जरूरत होगे उबले हुए आलू चाहिए है दो तीन मैं आलू इसमें फोर लोंगी उबले हुए उबले हुए आलू डालने के बाद हालू मैं अटाल दी हैं फिर से में हम कटा हुआ प्यास हरी मिर्च अद्रक यह सारी चुछेंट में मैंदे जौनाइँगी तर आता पूरफंसमél की जई नाल करभ कोड़ के करने लिए नगे लょकाताटा के हैं हरी मिर्च चुछल की का बगातार समय डौटा सकते हो लाल और भी ज्यादा टेस्टी लगता है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको कहीं हमें गैस पर चड़ा के कुछ तेल में फ्राइब नहीं करना होता है सिंपल आपको सब ऐसी चीज़े मिलानी है और इसमें हम सर्सो का तेल एक चम्मस डालेंगे सर्सो के तेल से चोखे का टेस्ट जो है और भी जादा अच्छा हो जाता है बस हमारा जो चोखा है वो रैडी हो गया है बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी लगता है खाने में और इसको आप चोखा बाटी तो खाई सकते हैं इसके अलाबा आप अगर दाल चाब साथ यह बनाएंग तो बहुत ही अच्छा लगता है तो इसके लिए इंतजार नहीं करना है कि जब हम बाटी बनाएंगे तब इंचो बनाएंगे आप कभी अब हम इसी तरीके से बाटी यानि लिट्टी बनाएंगे लिट्टी बनाना भी बहुत आसान है लिट्टी बनाने के लिए हम आटा सबसे पहले लगा लेंगे आटे में मैंने कस्पूरी में थी नमक और लाल मिर्च डाली है इसमें थोड़ा सा हम रिफाइंड या जो भी आप उयल यूज करते हैं हलका सा डाल देंगे जिससे जो आटा है वो अच्छे से चिकना हो जाएगा पानी डालकर इस आटे को हम लगा लेंगे आटा हमारा लग चुका है बहुती सॉफ्ट लगा है फूट पसिसर बहुत जल्दी हो जाता है इसी तरीके से हम जो बाटी है उसका स्टफ थैयार करें यहां पर हमने काले वाले चने लिये हैं जो काबुली काली चने होते हैं उसको भीगो कर थोड़ा सा फ्राइग कर लिय है और मिक्सी में पीस लिया है हमारा जो सक्तू है वो तैयार है आप बाहर का भी उसकर सकते हैं ऐसा जो है यह काफी सौद इसमें आता है और इसमें हम कटा हुआ प्याज हरी मिर्च अद्रक इसके लावा नमक मिर्च थोड़ा सा गरम मसाला थोड़ा साप चाट मसाला भी जो इसका स्टफ इसका बहुत अच्छा टेस्स आ जाता है बस इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें भी हम नीबू डालेंगे नीबू से जो खटा पनाता है वो अलगी होता है तो बस हमारा जो स्टफ है वो रैडी हो गया है तैयार हो गया है अब हम जो आटा है बस उसकी चुहे लोई निकालेंगे झाले निकालेंगे बस हम बेलना शुरू कर देंगे, पहले हम पतली सिलोई बेलेंगे, उसके बाद इसमें हम स्टफ बहर देंगे, बेलने से क्या होगा, जो ये एक बराबर हो जाएगी, वैसे कुछ लोग हास से भी करते हैं, और इसको हम अच्छे से बंद कर लेंगे, अच्छे से इसकी जो है, लोई बना लेंगे, ऐसे ही लोई आप तयार कर ले, इसको हम कड़ाई में बनाएंगे, तो कड़ाई में भी बहुत अच्छा स्वाद आता है, तो आप कड़ाई में भी बना सकते हो, जब आपके पास चूला या कुछ ऐसा नहीं है, जिसमें हम इसको भून सके तो आप कड़ाई में बनाओ, कड़ाई में भी बहुत अच्छा स्वाज आता है, मैंने इसको लिट्टी को कड़ाई में ही बनाया है, और बस अब हम कड़ाई में दी चड़ी हुई, आप देख सिछ सकते हो मैंने हलका सवाईल यूस किया है और इसमें हम जितनी हमारी बाटी है वह सारी हम डाल देंगे और एक तम हलकी गैस पर इसको होने देंगे, बाटी बनाने में थोड़ा टाइम लगएगा, क्योंकि एक तम हलकी गैस पर यह पकेगी देख रहो थोड़ी-थोड़ी हो भी गई है मेरी लिटी आप इसको ढग भी सकते हो हलकी गैस में इसको पकने दीचे अब बस हमारी जो लिटी है वो तयार हो जाएगी फिर इसको हम देशी घी में डिप कर लेंगे, हलका सा फोल लेंगे जिससे जो देशी घी है वो बाटी के अंदर भी फिल हो जाए बस और फिर आप इसको खाने के लिए तयार है, आप इसको खा सकते हो, आप इसको हरी चटनी के साथ भी खा सकते हो बहुत ही अच्छी लगती है, तो आप बताईए कैसी आपको लग रही है, बाटी चुगा मेरा, तो बस यही पर वीडियो को एंड करते हैं, अगर यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक हो, सब्सक्राइब करना ना भूले, बाई बाई